Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी आलिया कट की फुल कटिंग stitching. तो यहाँ पर हम treandy aliyacut kurti बनाएंगे। इसको हम कॉटन फैब्रिक में तैयार करेंगे। बहुत ही ईजी और सिंपल तरीके से मैं आपको इसकी फुल कटिंग stitching दिखाऊंगी। तो वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और supercutting चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कॉटन का फैब्रिक लिया है और डिज़ाइनिंग के लिए फ्लावर की लेस ली है। ढाई मीटर मेरे पास ये लेस है और देखिए ये मैंने यहाँ पर ये कॉटन का फैब्रिक लिया है। ये स्ट्रिप का इस पर प्रिंट है, कॉटन का फैब्रिक है। यहाँ पर मैंने ढाई मीटर कॉटन का फैब्रिक लिया है। इसमें से हम अपनी आलिया कट कुर्ती तैयार करेंगे। देखिए इस तरह का हमारा फैब्रिक है और इसके बॉटम के लिए मैंने सिंपल यहाँ पर ये प्लेन कॉटन का फैब्रिक लिया है। यहाँ पर मैंने सवा दो मीटर लिया है। इसमें से हम पैंट तैयार करेंगे। तो चलिए इसकी हम डिज़ाइनिंग स्टार्ट करते हैं। तो फैब्रिक को यहाँ पर मैंने प्लेस कर लिया है। टॉप पार्ट की कटिंग करने के लिए मैंने फैब्रिक को फोर फोल्डेड करके रखा है। इसमें से हम पहले अपना टॉप पार्ट कट करेंगे। इसकी विड्थ यहाँ पर मैंने इलेवन इंच ली है और लेंथ यहाँ पर मैंने सिक्सटीन इंच ली है। अब यहाँ पर हम शोल्डर के लिए लगाएंगे, यानी कि तीरे का साढ़े छः इंच पर। आर्मोल लेंथ भी यहाँ पर हम साढ़े छः इंच रखेंगे और एक सीधा निशान लगा लेंगे। अब यहाँ पर भी हम एक सीधा निशान लगाएंगे और चेस्ट की फिटिंग का मार्क करेंगे। तो यहाँ पर नाइन इंच पर मार्क करेंगे और डेढ़ से दो इंच यहाँ पर हम मार्जिन रखेंगे। इसके बाद कमर के लिए लगाएंगे। तो कमर यहाँ पर मैं एट इंच पर मार्क कर रही हूँ और डेढ़ इंच यहाँ पर मैं मार्जिन रखूँगी। अब इस निशान को यहाँ पर ऊपर की तरफ मिला लेंगे। फिटिंग के निशान को भी हम इसी तरह मिलाएंगे। इसके बाद हम आर्मोस के लिए लगाएंगे। यहाँ पर डेढ़ इंच लेते हुए बैक आर्मोस को गोलाई देंगे। बैक आर्मोस को गोलाई देने के बाद आगे से आधे इंच की दूरी से हम फ्रंट आर्मोस को गोलाई देंगे और यहाँ पर हम फ्रंट पार्ट के शोल्डर को हाफ इंच का डाउन देंगे। ये हो गई हमारी नॉर्मल कटिंग। जैसे हम नॉर्मल टॉप की कटिंग करते हैं ना frock के लिए, बिल्कुल उसी तरीके से करनी है। अब यहाँ पर आलिया कट कटिंग करने के लिए हमने यहाँ पर फोर पॉइंट फाइव इंच पर मार्क किया है। देखिए साढ़े चार इंच पर निशान लगाए। इस निशान को कमर वाली फिटिंग के निशान से मिलाएंगे, मार्जिन के निशान से नहीं मिलाना है। फिटिंग के निशान से मिलाकर स्केल को इस तरह रखेंगे और तिरछा निशान यहाँ पर हमारा लग जाएगा। ये कटिंग सिर्फ हम फ्रंट पार्ट पर करेंगे, बैक पार्ट हमारा सिंपल रहेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये जो we cut था ये फ्रंट पार्ट पर कट कर लिया और बैक पार्ट भी हमारा यहाँ पर कट हो गया। अब बैक पार्ट पर हम नेक की विड्थ का निशान लगाएंगे। नेक की कटिंग करने के लिए टू पॉइंट फाइव इंच पर, और यहाँ पर मैंने डीपनेस फाइव इंच रखी है। अब इस तरह बॉक्स बनाया और यहाँ पर नेक को राउंड शेप देंगे। इस मार्किंग पर हम यहाँ पर नेक की कटिंग कर लेंगे। तो बैक नेक हमने यहाँ पर कट कर लिया। बैक पार्ट को अलग रखेंगे। फ्रंट पार्ट के नेक की यहाँ पर हमें कटिंग करनी है। अब यहाँ पर हम फ्रंट पार्ट के नेक की विड्थ लेंगे। नेक की विड्थ यहाँ पर भी हम टू पॉइंट फाइव इंच ले रहे हैं, जितनी हमने बैक नेक की ली थी। और डीपनेस यहाँ पर मैंने फाइव पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े पाँच इंच रखते हुए इस तरीके से वी शेप यहाँ पर दी है।
तो ये देखिए यहाँ पर नेक की कटिंग कर ली और इसको खोल कर रखेंगे तो इस तरीके की हमारा टॉप पार्ट कट हो गया। अब यहाँ पर हम इसकी डिज़ाइनिंग करेंगे। यहाँ पर हम इसकी डिज़ाइनिंग स्टार्ट करेंगे, यानी कि stitching स्टार्ट करेंगे नेक से। यहाँ पर हम सबसे पहले इसका नेक तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसके बराबर का फैब्रिक से नेक कट कर लिया था, उसको यहाँ पर रखा और मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली। फैब्रिक पर यहाँ पर मैंने फ्यूजिंग पेपर को पेस्ट किया है। अब यहाँ पर सेंटर पर कट लगाऊँगी और इसकी यहाँ पर हम पीछे की तरफ़ पलट कर एक सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमारा नेक तैयार हो जाएगा। तो नेक को पीछे की तरफ़ पलट कर हमने यहाँ पर फिनिशिंग दी। अब इस पर हम लेस लगाएँगे। ये देखिए, यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे और इस साइड भी हम इस लेस को घुमाते हुए नेक पर हमें ये लेस अटैच करनी है। तो देखिए, यहाँ पर हम इस तरह रखेंगे और फिर हम दूसरी साइड घुमाएँगे। तो घुमाने पर फ्लावर एक दूसरे के ऊपर आ रहे थे तो यहाँ पर मैं लेस को कट कर लूँगी, यहाँ पर लाकर रखेंगे सेंटर पर और फिर दूसरी साइड है लेस को इस तरीके से रखेंगे और इस पर भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमारी जो लेस है वो नेक पर अटैच हो जाएँगी, तो जो एक्स्ट्रा है उसको कट कर लेंगे। देखिए, यहाँ पर जो हमारा नेक है वो तैयार है। फ्रंट पार्ट का नेक हमने तैयार कर लिया है तो फ्रंट पार्ट को अलग रखेंगे और अपना बैक पार्ट लेंगे। बैक पार्ट को नेक को फिनिशिंग देने के लिए यहाँ पर मैं उरे पट्टी का इस्तेमाल करी हूँ। तो उरे पट्टी को यानी क्रॉस स्ट्रिप को इस तरह रखेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब इस मार्जिन के फैब्रिक पर हम छोटे छोटे कट लगाएँगे। सिलाई लगाने के बाद जो मार्जिन का फैब्रिक है हाफ़ इंच, इस पर कट लगाने हैं और इस स्ट्रिप को पीछे की तरफ़ डबल फोल्ड करते हुए हम नेक को फिनिशिंग देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर तुरपाई भी कर सकते हो या डायरेक्टली इस तरह फोल्ड करके सिलाई लगा लें। तो देखिए यहाँ पर मैंने स्ट्रिप को डबल फोल्ड करके सिलाई लगाकर तैयार कर लिया, तो बैक पार्ट भी तैयार है। अब देखिए यहाँ पर मैंने फैब्रिक को इस तरीके से फोर फोल्डेड करके रखा है। ये मैंने बॉटम के लिए फैब्रिक लिया है, जिसकी लेंथ कम है, यानी कि जो ऊपर वाला पार्ट है वो हमारा बैक पार्ट है। अब यहाँ पर मैंने फैब्रिक की विड्थ ट्वेंटी इंच रखी है और बैक पार्ट की जो लेंथ है वो यहाँ पर मैंने देखे थर्टी वन इंच ली है। थर्टी वन इंच यहाँ पर हमें अपने बैक पार्ट की लेंथ लेनी है।
जितनी हमारी कुर्ती की तैयार लंबाई है उसमें से हम अपने टॉप पार्ट की लेंथ को माइनस करते हुए बॉटम पार्ट की लेंथ लेंगे।
फ्रंट पार्ट को बैक पार्ट से उतना एक्स्ट्रा लेंगे जितना कि हमने यहाँ पर वी शेप में जो कटिंग की थी ना आलिया कट में, उतना यहाँ पर एक्स्ट्रा लेंगे। तो वहाँ पर हमने 4.5 इंच लेते हुए कटिंग की थी, तो यहाँ पर मैंने 4.5 इंच फ्रंट पार्ट की लेंथ बैक पार्ट से एक्स्ट्रा ली है। अब यहाँ पर बैक पार्ट को अलग रखेंगे और फ्रंट पार्ट पर जो हमने ये साढ़े चार इंच एक्स्ट्रा लिया है, इस निशान को यहाँ पर साइड वाले निशान से मिलाएँगे। देखिए यहाँ से इस तरीके से मिलाना है जहाँ तक हमारे बैक पार्ट की लंबाई आ रही थी, और एक तिरछा निशान लगा लेंगे। अब इस निशान पर हमें कटिंग कर लेनी है। इस तरीके से हमने तिरछा निशान लगाया ना, बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने कटिंग कर ली है। तो फ्रंट पार्ट की यहाँ पर हमारे बॉटम की कटिंग हो गई है। बैक हमारा सिंपल रहेगा, बस फ्रंट में हमें 4.5 इंच लेते हुए इस तरीके से कट कर लेना, जैसे मैंने आपको तरीका बताया। सेंटर का मैंने यहाँ पर निशान लगाया, सेंटर का निशान लगाना बिल्कुल भी भूलेगा नहीं, बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर ऊपर की तरफ मैं इस पर गैदरिंग करूँ। गैदरिंग किस तरीके से करनी है वो देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं मशीन से लंबी चाल से सिलाई लगा रही हूँ।
ठीक है, आप चाहे तो सुई धागे से कर लें, लेकिन मशीन से भी गैदरिंग करना बहुत आसान होता है। आपको क्या करना है, सबसे पहले ऐसे लंबी चाल से सिलाई लगा लें और यहाँ से धागा थोड़ा लंबा लेते हुए, एक्स्ट्रा लेते हुए कट करेंगे। अब ये दो धागे एक धागे को पकड़ेंगे। ये देखिए, दो में से एक धागे को पकड़ना है और धागे को हल्का हल्का खींचते हुए यहाँ पर हमारी गैदर्स बन जाएंगी। बहुत ही ईजिली आप मशीन से इस तरीके से गैदर्स बनाकर तैयार कर लें। पहले यहाँ पर सेंटर तक एक साइड से मैं गैदर्स कर रही हूँ। जहाँ तक हमने सेंटर का निशान लगाया था ना, बिल्कुल वहाँ तक हमें एक साइड तक गैदर्स बनानी है। अब ऐसे ही दूसरी साइड से हम सेंटर तक गैदर्स बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम इस तरीके से गैदरिंग कर लेंगे। दोनों साइड से हम सेंटर की तरफ ऐसे गैदरिंग करेंगे और इसको यहाँ पर हम ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने गैदरिंग करके तैयार कर लेनी है। अब यहाँ पर हम अपना टॉप पार्ट लेंगे। ये देखिए हमारा फ्रंट वाला पार्ट है, यहाँ से हम इस तरीके से रखेंगे और इस साइड से इस तरीके से यहाँ से यहाँ तक हम इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो सिलाई कैसे लगाएंगे, यहाँ पर मैंने टॉप पार्ट लिया है। अब अपना यहाँ पर हम बॉटम पार्ट लेंगे। तो ये देखें इस तरीके से सेंटर के निशान को सेंटर से मिलाएंगे, टॉप के और बॉटम के दोनों के सेंटर को यहाँ पर मिलाकर मैं इसको पिन अप कर लूँगी। सेंटर को मिलाकर यहाँ पर पिन अप करेंगे और उसके बाद हम सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ से देखें इस साइड से यहाँ से लाएंगे और ऐसे ही दूसरी साइड तक हम सिलाई लगा लेंगे। गैदर्स को बराबर करते हुए, इक्वल इक्वल करते हुए यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरीके से करेंगे और यहाँ पर हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है, आप वीडियो को लास्ट तक देखिए बिना स्किप किए, तो आप बहुत ही आसानी से अपने लिए इस तरीके से Aliyacut बनाकर तैयार कर सकते हो। यहाँ पर मैं ऐसे ही इस पर सिलाई लगाकर टॉप और बॉटम को यहाँ पर अटैच कर लूँगी। यहाँ पर सभी गैदर्स को मैं बिल्कुल इक्वल रख रही हूँ, कहीं कम ज़्यादा नहीं रखना है, बिल्कुल बराबर यहाँ पर रखते हुए हमें यहाँ पर टॉप और बॉटम को अटैच कर लेना है। ये देखें यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली, तो यहाँ पर हमारा फ्रंट का पैनल तैयार है, टॉप और बॉटम दोनों अटैच कर लिए हैं। अब यहाँ पर इस पर डिज़ाइनिंग के लिए जो लेस मैंने यहाँ पर नेक पर अटैच की थी वही लेस ली है। इसको यहाँ पर इसी वी शेप में देखिए जिस तरीके से यहाँ पर हमने इसको शेप दी है बिल्कुल ऐसे ही रखते हुए सिलाई लगाएंगे। इसी शेप में रखकर हम इस पर एक स्टिच कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इस तरीके से रखा है इसको और इस पर यहाँ पर मैं सिलाई लगा लूँगी। जिस तरीके से हमने यहाँ पर नेक पर अटैच की थी बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर हम लगाएंगे। इस तरीके सेंटर पर लागे और फिर हल्का सा इसको चढ़ा लेंगे, कुछ ज़्यादा नहीं, बिल्कुल इस तरीके से हल्का सा घुमाते हुए। आप चाहें तो यहाँ पर कट कर कर आप दूसरी साइड पर घुमा सकते हो, लेकिन बहुत आसानी से हो गया था, ज़्यादा एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़े थे फ्लावर, तो मैंने कट नहीं किया।
तो यहाँ पर हमने लगा ली। अब इसके बाद मैं इससे करीब डेढ़ इंच की दूरी से एक और यहाँ पर लेस की लाइन इस तरीके से कर कर टॉप की डिज़ाइनिंग करूँगी। यहाँ पर भी मैं सेम ऐसे ही सिलाई लगा लूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने भी इस लेस को सिलाई लगाकर अटैच कर लिया है और बहुत ही प्यारा सा हमारा ये डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। अब इसको अलग रखेंगे और बैक पार्ट पर भी मैंने यहाँ पर गैदर्स कर ली थी, जैसे हमने नॉर्मल फ्रंट पार्ट पर सिलाई लगाकर धागे को खींचते हुए गैदर्स की थी। अब यहाँ पर हम अपने टॉप का बैक पार्ट लेंगे। टॉप और बॉटम को यहाँ पर हमें अटैच करना है। टॉप के ऊपर हम अपने बॉटम पार्ट को रखेंगे, राइट साइड को मिलाते हुए रखना है और इस पर यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है। टॉप और बॉटम यहाँ पर हमारे अटैच हो गए। फ्रंट पार्ट हमने तैयार कर लिया था, बॉटम पार्ट भी हमारे यहाँ पर तैयार हो गया। अब देखिए मैंने ये फ्रंट पार्ट लिया है, दोनों की सीधी साइड को मिलाकर रखेंगे अंदर की तरफ, जो एक दूसरे को फेस करते हुए हो। ये देखिए इस तरीके से रखी है। अब सबसे पहले हम इसकी शोल्डर अटैच करेंगे। दोनों साइड शोल्डर को बराबर मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे और इसी के साथ हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। टॉप पर हमने मार्किंग कर रखी है फिटिंग की। अब नीचे हम एक इंच का मार्जिन रखते हुए नीचे तक सिलाई लगा लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर इसके स्लिट्स को ओपन भी रख सकते हो। अब ये देखिए दूसरी साइड भी बिल्कुल सेम इसी तरीके से सिलाई लगानी है नीचे तक। दोनों साइड सिलाई लगाएंगे और उसी के साथ हम नीचे की साइड से इसको डबल फोल्ड कर कर सिलाई लगा लेंगे। इस तरह डबल फोल्ड करते हुए बॉटम को फिनिशिंग देंगे। अब यहाँ पर मैंने फिटिंग की सिलाई लगा ली है और नीचे की साइड से इसको फिनिशिंग भी दे दी है। अब इसके स्लीव्स तैयार करेंगे। तो स्लीव्स के लिए मैंने फैब्रिक लिया है। फैब्रिक यहाँ पर मैंने फोर फोल्डेड करके रखा है। फैब्रिक की विड्थ यहाँ पर एट इंच है और लेंथ यहाँ पर मैंने नाइन इंच ली है। अब ऊपर से टू पॉइंट फाइव इंच लेंगे और स्लीव के आर्म होल्स को शेप देंगे इस तरीके से। और उसके बाद यहाँ पर हम फिटिंग का मार्क करेंगे आगे की साइड से और डेढ़ इंच लेंगे मार्जिन का। अब इस निशान को यहाँ पर हम मिला लेंगे। अब इसी मार्किंग पर यहाँ पर मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। ये देखिए यहाँ पर मैंने इस तरीके से कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर हम अपनी स्लीव्स की डिज़ाइनिंग करेंगे। तो मैंने एक स्लीव्स अलग रखी है। स्लीव्स के आगे की साइड लगाने के लिए मैंने फैब्रिक लिया है। इसकी लेंथ यहाँ पर थ्री इंच है। अब इसको हम स्लीव्स के आगे की साइड इस तरीके से फोल्ड कर कर अटैच करेंगे, इस तरीके से रखेंगे और इस जॉइंट पर हम अपनी इस लेस को रखेंगे। यहाँ पर इस लेस को रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे और आगे की साइड से इसको डबल फोल्ड कर कर हम फिनिशिंग देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने स्लीव्स तैयार कर ली है। दोनों स्लीव्स यहाँ पर हमारी तैयार है। अब इनके कुर्ती के दोनों आर्म होल्स पर हम अपनी स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। तो ये देखें यहाँ पर मैंने दोनों स्लीव्स अटैच कर ली है और ये हमारे Aliya cut kurti का फाइनल लुक है। तो देखिए बहुत ही इजी और सिंपल मेथड के साथ मैंने आज आपको Aliya cut kurti की फुल कटिंग stitching यहाँ पर आपके साथ शेयर की। इसके साथ मैंने ट्राउज़र पैंट तैयार की, इसकी कटिंग stitching लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में। सो गाइज आपको Aliya cut kurti कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I hope आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो में कटिंग stitching का जो तरीका बताया वो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और supercutting चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, न्यू वीडियो फिर मिलूंगी। Thanks for watching.